ये मेरे 28 फरवरी 1935 के सावरकर के नाम पत्र से भली भाती विदित होता है आज भी मेरे वही विचार है गांधी जी से मेरी शत्रुता नहीं थी लोग कहते हैं कि पाकिस्तान योजना में उनका मन शुद्ध था मैं ये बताना चाहता हूं कि मेरे मन में देश प्रेम के अतिरिक तक कुछ न था मुझे इस कारण हाथ उठाना पड़ा कि पाकिस्तान बनने पर जो भेंकर घटनाएं हुई उनके उत्तरदाई केवल गांधी जी थे मुझे ये पता था कि हत्या के बाद लोगों के विचार मेरे विशे में बदल जाएंगे समाज में मेरा जितना अधर है वो नश्ट हो जाएगा मैं जानता था कि समाचार पत्र बुरी तरह मेरी निंदा करेंगे किन्तु मैं नहीं जानता था कि अगबार इतने पतित हो जाएंगे कि सत्य का गला घोड़ देंगे समाचार पत्रों ने कभी निश्पक्षता से नहीं लिखा यदि वे देश के हित का अधिक ध्यान रखते और एक मनुष्य की व्यक्तिकत इच्छाओं को कम ध्यान देते तो देश के नेता पकिस्तान स्विकार न करते समाचार पत्रों की ये निथी थी कि लीडरों की गल्तियों को प्रकट न होने दिया जाए देश का विभाजन इससे सरल हो गया ऐसे भरष्ट समाचार पत्रों के डर से मैंने अपने निष्चे की दुड़ता को विचलित नहीं होने दिया कुछ लोग कहते हैं कि यदि पाकिस्तान न बनता तो आजादी न मिलती मैं इस विचार को ठीक नहीं मानता लीडरों ने अपने पाप को छिपाने के लिए ये बहाना बनाया है गांधिवादी कहते हैं कि उन्होंने अपनी शक्ती से स्वराज जब पाया यदि उन्होंने अपने शक्ती से स्वराज लिया है तो उन्होंने हारे हुए अंग्रेजों को पाकिस्तान की शर्त क्यों रखनी दी और शक्ती से क्यों नरोका मेरे विचार से महात्मा और उनके अनुयाईयों की एक ही पॉलिसी रही और वो ये कि पहले यवनों की मांग पर विरोध दर्शाना फिर हिचक दिखाना और अंत में आत्म समर्पन कर देना इसी प्रकार पाकिस्तान की रूप रेखा स्विकार कर ली गई 15 अगस्त 1947 को छलप पुरवक पाकिस्तान स्विकार कर लिया गया पंजाब, बंगाल, सीमा प्रांथ और सिंद के हिंदूं का कोई विचार नहीं किया गया देश के टुकड़े करके एक मजभी धर्मनिष्ठित मुसलिम राज्य बना दिया गया मुसल्मानों को अपने अराश्ट्रिय कार्यों का फल पाकिस्तान के रूप में मिल गया गांधिवादी नेताओं ने उन लोगों को देश द्रोही, सामप्रदाई कहे कर पुकारा जिनोंने पाकिस्तान का विरोध किया था और पाकिस्तान स्वयम स्विकार करके जिना की सब बात मानने। इस दुरघटना से मेरे मन के शांती भंग होगी। अंधिवादी कहते रहे कि हिंदों को पाकिस्तान से नहीं आना चाहिए और वही रहना चाहिए। इस प्रकार हिंदू मुसल्मानों के चंगुल में फस गए और विकट विपत्यों के शिकार हुए। जब मुझे इन घटनाओं की याद आती है तो मैं काप उठता हूँ। उस निकाले गए। उनको पशों के भांती बेचा गया। लाखो हिंदों को धर्म बचा कर भागना परा। चालीस मिल लंबा हिंदू निराश्रितों का जथा हिंदुस्तान की और आ रहा था। हिंदुस्तान शासन इस भयानक गृत्य का कैसे भयानक निवारन करता था। उन निराश्रितों को वायू यान से रोटियां फेक। भारत सरकार पाकिस्तान से अत्याचार रोकने के लिए अनरोध करती या धंकी देती कि यदि पाकिस्तान में अत्याचार बंद नहीं हुआ तो भारत में भी मुसलमानों की बुरी दशा होगी तो इतने अत्याचार न होते। भारत सरकार गांधी जी के इशारों पर चलती थी और उसके नीती कुछ और ही थी यदि पाकिस्तान के हिंदों की रक्षा के लिए समाचार पत्र कुछ लिख देते थे तो ये अर्थ लिया जाता था कि वे हिंदु मुसल्मान में मतभेत फैराने का प्रैत्न कर रहे हैं ऐसे कारियों को अपराध माना जाने लगा और प्रेस इमर्जेंसी एक्ट की धाराएं लागू करके एक के बाद एक दुसरी जमानत मांगी जाने लगी मुझे भी अनेक नोटिस मिले और सोलह हजार रुपे की सुरक्षित निधी तक मांगी गई श्री मोरार जी देशाई के न्यायाले बयान के अनुसार ऐसी नौसो घटनाएं हुई इतना ही नहीं जब प्रेस प्रतिनिधी मंडल मोरार जी से मिलने गया तो उन्होंने उनकी एक न सुनी इस प्रकार मुझे आशा न रही कि गांधिवादी कॉंग्रेस सरकार पर शांतिमे ढंग से दबाव डाला जा सकता है जब इस प्रकार की घटनाएं हो रही थी तब पाकिस्तान या मुसलमानों के विरध गांधी जी ने एक भी शब्द नहीं कहा हिंदु जातिया और सौस्कृति को मिटाने के लिए मुसलमानों ने जो अत्याचार किये उनका मूल कारण गांधी है यदि भारत की राजनिति को भली भाति समाला जाता तो ऐसा हिंदु संभार कभी न होता जैसा अब हुआ और जिसका उधारन इतिहास में कही नहीं मिलता सबसे महत्वपुर्ण बात ये है कि मुसलमानों से सम्मंद रखने वाली समस्याओं में गांधी जी ने कभी जनता के विचारों की ओर ध्यान नहीं दिया गांधी जी की अहिउसा की आड में इतना रख्तपात हो चुका था कि जनता पाकिस्तान के पक्ष में किसी भी विचार का स्वागत करने के लिए तैयार न थी स्पष्ठ था कि जब तक पाकिस्तान में धर्मांद मुसल्मान राज्य है तब तक भारत में शांती नहीं हो सकती फिर भी गांधी जी इस प्रकार का प्रचार कर रहे थे और इस तरह के विचार पाकिस्तान के पक्ष में फैखला रहे थे जैसा कर सकने में कोई कट्टर लिगी नेता भी सफल न हो पाता इनी दिनों में उन्होंने आमरन अंशन की घोशना करते हुए जो शर्ते रखी वे सब भी केवल हिंदों के विरुध और मुसल्मानों के पक्ष में थी गांधी जी के अंशन की जो शर्ते थी उनमें पहली ये थी कि दिल्ली की मस्जिदों में रह रहे हिंदू शर्णार्थियों को बाहर निकाला जाए और मस्जिदे मुसल्मानों को सौप दी जाए गांधी जी ने अपनी शर्थ सरकार और अन्य नेताओं को अंशन की धमकी दे कर स्विकार कराई जिस दिन ये घटना हुई उस दिन मैं दिल्ली में था मैंने देखा कि किस प्रकार गांधी जी की जित को पुरा किया गया वे शित के दिन दे गांधी जी ने अंशन खोला उस दिन वर्षा हो रही थी ऐसी असाधरन सर्दी और वर्षा में अच्छे स्थानों पर रहने वाले लोग भी काँप रहे थी उस समय निराश्री शरणार्थियों के कुटुम्ब के कुटुम्ब मस्जिदों से सर्दी के मारे कापते हुए निकाले गए उनकी रख्षा का कोई प्रबंद नहीं किया गया कुछ शरणार थी जो कुटुम्ब और स्त्रियों सहीद बिरला हाउस गए और उन्होंने नारे लगाए गांधी जी हमें स्थान दो उस भव्य भवन में रहने वाले गांधी तक उन निराश्रितों की आवाज नहीं पहुंच सके। मैंने ये दुश्य अपने आँखों से देखा जिसे देखकर कठोर से कठोर व्यक्ति का रिधय भी पिघल जादा। मेरे मस्तिश्क में इससे अनेक विचार आने लगे। मैंने सोचा कि क्या शरणार्थियों ने प्रसंद्नता से इन मस्जिदों में डेरे डाले थे। नहीं नहीं गांधी को भी उन स्थितियों का पूरा पता था। जिनसे बात देहोकर उने अपने घर छोड़कर इन मस्जिदों के शरण लेने पड़ी। पाकिस्तान में एक भी मंदिर या गुरुद्वारा सुरक्षित नहीं रहा। शरणार्थियों ने अपनी आखों से देखा था कि किस प्रकार मुसल्मानों ने केवल हिंदू मंदिरों और गुरुद्वारों को अपवित्र किया। जो हिंदू शरणार्थि दिल्ली शरण लेने के लिए आये थे उन्हें यहां कोई स्थान नहीं मिला। इसमें अश्चर की क्या बात है। यदि उन लोगों ने पेड़ों के नीचे और गली कूचों में न पड़े रहकर पंजाब में बीती हुई दुरगटनाओं को स्मरण करके दिल्ली की वेर्थपड़ी मस्ज पूचे किया कि मस्जिदों को खली कराये जाएं वहां उनके रहने का दुसरा प्रबंदक क्यों नहीं कराया। उन्होंने पाकिस्तान के मंदिर हिंदों को सौपने की मांग क्यों नहीं की। जिससे पता चलता कि गांधी वस्तुता अहुंसा के पूजारी है। हिंदु मु पूजने के लिए पाकिस्तान के लिए एक भी शर्त नर रखी। यदि वे रखते तो संसार देखता कि गांधी जी अंशन करते हुए स्वर्ग सिदार जाते और पाकिस्तान के एक भी मुसल्मान को लेश मातर दुख न होता। उन्होंने अपने अन्हों से देख लिया था क कि उनके व्रत का जिना पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता और लीग उनकी आत्मशक्ति की परवान नहीं करती अंत में ये कहना अनुचित न होगा कि गांधी के फूल याने अस्थी भारत और विदेशों की बहुत सी नदियों में बहाए गए परंतु ये अस्थी पाकिस्ता में भारत के राजदूत श्रीयूत श्री प्रकाश जी का प्रयत्न निश्फल रहा अब 55 करोड रुपयों की बात लीजिए उपप्रधान मंत्री का निवेदन देखिए गांधी जी ने स्वयम कहा है कि कि किसी गवर्मेंट से उसका निर्णे बदलवाना कठिन हो जाता है अपना निर्णे बदल दिया गांधी जी का 21 जनवरी 1948 का प्रार्थन प्रवचन देखिए सरकार ने 55 करोड रुपे न देने का निर्णे जनता के प्रतिनिदी होने के नाते किया था लेकिन गांधी जी के अंशन ने इस निर्णे को बदल दिया तब मुझे ये ग्यात कि गांधी जी की पाकिस्तान परस्ती के आगे जनता के मत का कोई महत्व नहीं है। इस शिर्षक के नीचे दिया था अपने राष्ट्रिय जनों का जिससे नरसंवार होगा वो पैसे देने का कृत्य हम नहीं करेंगे। ऐसी गरजना चल रही थी और सरदार वल्लब भई के धौस को और दबाव में भीक नहीं डालेंगे। ऐसे विरत्व के शब्द सुनने में आते थे। इतने में ही गांधी ने अंशन करके पाकिस्तान को करोडों रुपे देने को नहरु शासन को बाध्य किया। 55 करोड प्रदान की स्विकृति से लोग कैसे प्रक्षुब्द थे इसका ये उधारन है। मुसल्मानों ने स्वतंत्रदा अंदोलन का विरूत किया। इसलिए पाकिस्तान बना। जिनों ने पाकिस्तान का पक्ष लिया उनको पाँचवे स्थम्भी कहा गया है। उनकी निंदा की गई है। परन्तु मेरी दृष्टी में गांदी जी ने पाकिस्तान का पक्ष सभसे अधिक लिया। और कोई शक्ति उनको रोक नहीं सके। इस थिती में हिंदों को मुसल्मानों के अत्याचारों से बचाने का एक ही उपाय था कि गांधी का अंत कर दिया जाए। इसलिए सच्ची आत्मा से पाकिस्तान का विरोध करते तो लीग कभी भी इतनी सुधुर्टा से ये मांग न रख पाती और अंग्रेज पूर्ण प्रहत्न करके भी इसे न बना पाते। अपना करतव्य समझा कि ऐसे व्यक्ति का अंत कर दिया जाए। जिसको कहा तो जा रहा है राष्ट्र पिता। किन्तु जिसने मात्र भूमी का विभाजन करने में सरवाधिक हाथ बटाया है। हैदरावाद की समस्या का भई यही इतियास है। निजाम के मंत्रियों एवं रजाकारों ने जो अत्याचार हिंदूं पर किये उनका वरणन करने की अवश्यक्ता नहीं है। वहाँ के प्रधान मंत्री लायक अली जनवरी 1948 के अंतिम सप्ता में गांधी जी से मिले थे। शिग रही पता लग गया कि गांधी जी का व्यभार इस विशे में भी विचित्र है। जिस प्रकार उन्होंने सुरावर्दी को अपनाया था। उसी प्रकार कासिम रिजवी को भी दत्तक पुत्र समझ कर व्यभार करेंगे ये बिल्कुल स्पष्ट था। जब तक गांधी जी जीवित थे तब तक सरकार हैदराबाद के विरुध कुछ न कर सकी। यदि भी वो पूर्ण अधिकार और शक्ति संपन थी। यदि गांधी जी के जीवन में ही भारस सरकार हैदराबाद में सेना या पुलिस की कोई कारवाई करने का निश्चे करती। तो गांधी जी हिंदु मुस्लिम मेक्ता के नाम पर सरकार को अपने निश्चे बदलने पर बाध्य कर देते। जिस प्रकार 55 करोड रुपया पाकिस्तान को न देने का निरने वापिस लेना पड़ा था। गांधी जी की अहयुसा उस सिवह की अहयुसा है जो उस समय अहयुसा का पुजारी हो जाता है जब वो सहस्त्रो गाएं को खापी कर ठक जाता है। कानपूर में गनेश शंकर विद्यारती को मुसलमानों ने निरदायता से मार दिया था। गांधी जी उनका उधारन देकर कहते थे कि इस प्रकार अहुंसा पर चल कर अपना बलिदान कर देना चाहिए। मेरा विश्वास है ये अहुंसा याने नकुल सकत्व देश को नश्ट कर देगी और पाकिस्तान भारत पर अधिपत्य जमा लेगा। मुझे सपष्ट दिखाई देता था कि यदि मैं गांधी जी का वध करूँगा तो मैं जड मुल से नश्ट कर दिया जाऊंगा। मैं अवश्य मरूंगा किन्तु देश अक्त्याचारों से मुक्त होगा। सब मुझे मूर्ख कहेंगे पर देश ऐसे मार्ग पर चलेगा जो उचित होगा। यही सोचकर मैंने गांधी जी का अंत करने की ठानी। मैंने अपना निरने किसी को नहीं बताया। 30 जनवरी 1948 के दिन मैंने गांधी जी का वध किया। मेरे पास कहने को और कुछ नहीं है। यदि देश भक्ती पाप है तो मैं पाप मानता हूँ। मैंने पाप किया है। यदि प्रशंसनी है तो मैं अपने आपको उस प्रशंसा का अधिकारी समझता हूँ। मुझे विश्वास है यदि मनिशों द्वारा स्थापित न्याले से उपर कोई और न्याले होगा तो उसमें मेरे कार्य को अपराध नहीं समझा जाएगा। मैंने देश और जाती की भलाई के लिए ये काम किया है। मैंने उस व्यक्ति पर गोली चलाई जिसकी नीती से हिंदूं पर घोर संकट आये और हिंदू नश्ट होए। वास्तों में मेरे जीवन का उसी समय अंत हो गया था जब गांधी जी पर गोली चलाई थी। उसके पश्चात मैं अनासक्त जीवन बिता रहा हूँ। मेरे लिए संतोष का विशे है कि मुझे कोई पश्चाताप नहीं है। हैदराबाद की समस्या में अकारण देर हो रही थी। सरकार ने गांधी जी के मृत्यू के बाद शस्त्र शक्ति से इस समस्या को ठीक रूप से सुलज़ा दिया है। भारत की अधुनिक राजनीती और सरकार अभी तक तो ठीक प्रकार से चलती हुई जान पड़ रही है। ग्रह मंत्री ने कहा है कि देश के पास प्रचूर युद्ध सामगरी होनी चाहिए। ऐसा विजार प्रकट करते हुए उन्हेंने ये नहीं कहा कि वे गांधी जी के सिधानतों पर चल कर ये सब कुछ करेंगे। यदि वे ऐसा कहें तो केवल अपने मन के संतोष के लिए कहेंगे। ये याद रखना चाहिए कि यदि आधुनिक शस्त्रों का प्रयोग करके ये कहा जाए कि गांधी जी के एहुसा सिधानत पर चला जा रहा है तो हिटलर, मुसोलिनी, चर्चिल या रुजवेल्ड के देश रक्षा के धंग और गांधी जी के एहुसा सिधानत में कोई भेद नहीं रह जाएगा, मैं यह मानने को तयार हूँ कि गांधी जी ने देश के लिए बहुत कश्ट उठाए, उन्होंने जनता में जागुरुती पैदा की, उन्होंने स्वार्थवश कुछ नहीं किया, परंतु दुख ये है कि वे इतने इमानदर नहीं थे कि अहुसा की हार क को स्विकार कर लेते, मैंने दूसरे भारतिय, देश भक्तों और नेताओं के भी चरित्र पड़े हैं, जिन्होंने गांधी जी से अधिक बलिदान किये हैं, कुछ भी हो, गांधी जी ने देश की जो सेवा की है, उसके लिए मैं उनका आदर करता हूँ, उन पर गोली चलान के पुर्व मैं उनके सम्मान में इसलिए नतमस्तक हुआ था, किन्तु जन्ता को धोका देकर पुझ्य मात्र भुमी के विभाजन का अधिकार किसी बड़े से बड़े महात्मा को नहीं है, गांधी जी ने देश को चल कर देश के टुकडे किये, क्योंकि ऐसा न्यायले या क कानुन नहीं था, जिसके आधार पर ऐसे अपराधी को दंड दिया जा सकता, इसलिए मैंने गांधी को गोली मारी, उनको दंड देने का केवल यही एक तरिकार रह गया था, यदि मैं यह न करता, तो मेरे लिए अच्छा ही होता, परंतु स्थिती बहुत खराब हो गई थी और मेरे रिधे में इतना अधिक शोब था कि मैंने सोचा कि गांधी जी को स्वाभाविक मृत्यू से नहीं मरने देना चाहिए, संसार को पता लग जाए कि इस व्यक्ती ने अन्याय पुर्वक राष्टर के साथ चल करके भयानक रूप से देश के एक संप्रदाय का जो पक आखों निर्दोश हिंदूं का जीवन बच सकता था। गांधी जी की जो अहम मही प्रवरुत्ती इस पवित्र भूमी के पुत्रों के लिए घातक सिद्ध होई, उसके लिए भगवान उन्हें क्षमा करे। मेरी न किसी से कोई शत्रुता है, न किसी के प्रती कोई दुरभ भावना। ये मैं अवश्च कहता हूं कि इस सरकार के लिए मेरे रिधय में कोई आदर न था, क्योंकि ये अनुचित रूप से देश के शत्रों के हाथ मजबुत कर रही थी। मैं देख रहा था कि ये नीतिक गांधी के कारण थी। अब ऐसे विक्तिक आंत हो जाने के रशनों और कारियों में बड़ा अंतर है। वे धर्म निर्पेक्षिता के आधार पर राष्ट्र निर्मान की बाते करते हैं जबकि उन्होंने स्वयम पाकिस्तान को धार्मिक आधार पर स्विकार किया है। उन्हें सोचना चाहिए था कि सामप्रदाइक आधार पर बनाया काम करना चाहिए। किसे ने मुझे पर इस संबंद में कोई दबाव नहीं डाला और नहीं कोई डाल सकता था। आप मेरी इस भावना को जिस प्रकार देखना चाहे देखे। और इस भावना के परणाम स्वरुप मेरे के हुए इस कार्य को देखकर जो दंड उचित समझे दें। इस विशे में कुछ कहने के मेरी इच्छा नहीं है। मैं किसी प्रकार की दया नहीं चाहता। मैं ये भी नहीं चाहता कि मेरी और से कोई दया की याचना करे। इस अभियोग में बहुत से मनुश्यों को मेरे साथ इस अपराध में ले लिया है। उन पर आरोप है कि उन्होंने शडियंत्र रचा इस विशे में मैं पहले ही कह चुका हूं कि इस कार्य में मेरा कोई साथी नहीं था स्वयम मैं और केवल मैं ही इसका उत्तरदाई हूं यदि दूसरे लोग इसी दोश के लिए नहीं खड़े किये जाते तो मैं अपने लिए बचाओ भी न करता न्यायलाय को मालूम है कि 30 जनवरी 1948 के कृत्य से सम्मंदित साक्षिदारों की परिपरिक्षा याने क्रॉस एग्जामिनेशन न ली जाए ऐसी मेरी इच्छा थी और मेरे विधिग्यों को भी मेरा वैसा अगरह रहा था इससे मैं अपने लिए बचाओं नहीं कर रहा ये स्पष्ट होगा मैं इस बात को पहले ही बता चुका हूँ कि 20 जनवरी को मैं शांति में प्रदर्शन के पक्ष में न था अपने सिधांतों का पचार करने के लिए ये उपाय मुझे व्यर्थ प्रतित होता था फिर भी मैं ने प्रार्थना सभा में होने वाले उस प्रदर्शन में सम्मिलित होना स्विकार कर लिया यद्धिपेस में सम्मिलित होने की मेरी अंतरी किछांग न थी दैवयोग से मैं उसमें सम्मिलित न हो सका और किसी कारण से जब ये प्रैत्न सफल भी नहीं हुआ तब मुझे बड़ी निराशा हुई आपते और अन्य लोगों ने पुना, बंबई, ग्वालियर में स्वयम सेवकों के लिए जो परिश्रम किया था उसका कुछ भी फल नहीं निकला तब गांधी जी के वध के अतिरिक्त मेरे लिए दुसरा मार्ग नहीं रह गया था इनी विचारों में खोया हुआ जब मैं दिल्ली के शरणार्थी कैम में घुम रहा था तो मुझे एक फोटोग्राफर मिला, जिसकी कमर में कैमेरा लटक रहा था उसने मुझे फोटो उतरवाने के लिए कहा, वो शरणार्थी ही प्रतित होता था मैंने फोटो खिच्वा लिया, जिस समय में स्टेशन पर आया, मैंने आप्टे को दो पत्र लिखे, जिसमें अपनी मानसिक दशा का वरणन किया और अपने फोटो भी भेज दिये नानारों अप्टे से प्रेस और पत्र के ख्षेत्र में मुझसे घनिष्ठ सम्मंद थे उन्हें मैंने एक पत्र व्यक्तिगत पते पर भेजा, और दूसरा हिंदु राष्टर कार्या लेके पते पर अंत में मैं ये कहना चाहता हूं कि जो वक्तेवे मैंने दिया है वो सत्य और शुद्ध है प्रत्यक बाद संदर्व ग्रंधों को देख कर तैयार की गई है मैंने सरकारी समाचार पत्र, इंडियन एर बुक, कॉंग्रेस का इतिहास, गांधी जी की आत्म कथा समय समय पर प्रकाशिक कॉंग्रेस के बुलेटिन, यंग इंडिया और हरिजन की फाइले और गांधी जी की प्रार्थना सभा के भाशनों से ये वक्तव्य तयार करने में सहायता लिया है मैंने लंबा वक्तव इसलिए नहीं दिया है कि लोग मेरे कार्य को सरा है बलके इसलिए दिया है कि लोग मेरे विचारों को भली भाती जान जाए और किसी के मस्तिश्क में मेरे विशे में कोई भ्रांत धारना नर है भगवान करे हमारा देश फिर अखंड हो और जनता उन विचारों का त्याग करे जो अत्याचारी के आगे जुकने की प्रेरना देते है भगवान से यही मेरी अंतिम प्रार्थना है मेरा वक्तव्य अब समाप्त हो चुका है आपने इसे ध्यान से सुना और सुविधाएं दी उसके लिए मैं कृतग्य हूँ जिनों ने इस बड़े अभियोग में मुझे कानुनी सहायता दी और जो पुलिस ओफिसर इस अभियोग से सम्मंदित है उनके प्रती मेरे रुधे में कोई दुरभावना नहीं है मैं उनके सद व्यभार के लिए उनका भी कृतग्य हूँ जेल के अफिसरों को भी धन्यवाद उन्होंने मेरे साथ बहुत अच्छा व्यभार किया है ये सत्य है कि मैंने तीन चौर सोन लोगों के बीच दिन के समय गांधी पर गोलियां चलाई मैंने भागने का कोई प्रैत्न नहीं किया वास्तों में भागने का विचार मेरे मस्तिष्क में आया ही नहीं मैंने अपने उपर गोली चलाने का प्रैत्न भी नहीं किया आत्मघात करने का मेरा कभी विचार न था क्योंकि मैं अपने विचारों को खुले न्यायले में प्रकट करना चाहता था अलोचनाओं के बावजूद भी मैंने जो कुरुत्य किया उसके नहितिक पक्ष पर मेरी आत्मा कभी विचलित नहीं हुई मुझे किंचित भी संदेग नहीं कि भविश्य में सच्चाई और इमानदारी से इतिहास के इस अध्याय को इतिहासकार लिखेंगे तो वे मेरे कालियों और उसके परणाम का सही मुल्यांकन करेंगे अखंड भारत अमर रहे वंदे मातरम दिल्ली आठ नवंबर 1948 नतुराम विनायक गोडसे अभियुक्त क्रमांक एक झाल